सभी को मेरा प्रणाम है। मैं Rajvi Rai, कक्षा तीन की छात्रा, आप सभी को गणतंत्र दिवस की शुभकामनाएं देती हूँ। साथ ही आज मैं बात करूंगी उस महान वीरांगना की जिसने अठारह सौ सत्तावन में महज तेईस साल की उम्र में संपूर्ण ब्रिटिश साम्राज्य को हिला दिया तथा स्वयं को भारत माता के चरणों में समर्पित कर दिया था। निर्जला शुष्क सी धरती पर, निर्जला शुष्क सी धरती पर मानवता जब कुम्हलाती है, जब घटाटोप अंधियारे में स्वातंत्र खड़ी अकुलाती है, जब नाग फनी को पारिजात के सदृश बताया जाता है, जब मानव को दानव होने का बोध कराया जाता है, जब जब सिंहनाद की जगह श्रृगालों की आवाजें आती हैं, जब कौवों के आदेशों पर कोयलें बाध्य हो गाती हैं, जब अनाचार्य की परछाई सुविचार घटाने लगती है, जब कायरता बनकर मिसाल मन को तड़पाने लगती है, तब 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 धर्म युद्ध के लिए हमेशा शस्त्र उठाना पड़ता है। देवी हो अथवा देव रूप धरती पर आना पड़ता है। देवी हो अथवा देव रूप धरती पर आना पड़ता है। हर कोना, हर कोना, हर कोना भरा वीरता से इस भारत की अंगनाई का। Balidan Rahega Sada Amar Mardani Lakshami Bai Ka. Balidan Rahega Sada Amar Mardani Lakshami Bai Ka. गोरों की सत्ता के आगे, गोरों की सत्ता के आगे जब थे वीरों के झुके भाल, झांसी पर संकट आया तो जल उठी शौर्य की महाज्वाल। अबला कहते थे लोग जिसे, जब पहली बार सबल देखी, भारत क्या पूरी दुनिया ने नारी की शक्ति प्रबल देखी। लेकर कृपाण संकल्प किया, लेकर कृपाण संकल्प किया, निज धरा नहीं बटने दूंगी, मेरा सिर चाहे कट जाए अस्तित्व नहीं घटने दूंगी, मेरा सिर चाहे कट जाए अस्तित्व नहीं घटने दूंगी। पति परम धाम को चले गए, पति परम धाम को चले गए, मैं हिम्मत कैसे हारूंगी।
मर जाऊंगी समरांगण में या दो गोरों को मारूंगी, मर जाऊंगी समरांगण में या दो गोरों को मारूंगी। त्यागे त्यागे श्रृंगार अवस्था के, रण के आभूषण धार लिए, जिन हाथों में कंगन खन के उन हाथों में हथियार लिए। शिशु पृष्ठ भाग पर बांध लिया, शिशु पृष्ठ भाग पर बांध लिया, वलगाए साधी दांतों में, फिर घोटक पर होकर सवार गहलिए खड्ग निज हाथों में। जब तक जब तक महिषेश शीश पर है, जब तक महिषेश शीश पर है, है उदाहरण तरुणाई का, Balidan Rahega Sada Amar Mardani Lakshami Bai Ka. Balidan Rahega Sada Amar Mardani Lakshami Bai Ka. गोरों की सेना पर रानी, गोरों की सेना पर रानी दावानल बनकर छाई थी। रणचंडी ने खप्पर भर कर तब अपनी प्यास बुझाई थी। उड़ चला पवन के वेग पवन, उड़ चला पवन के वेग पवन, बादल बादल बन बरस गया। पवन और बादल रानी के दो घोड़ों का नाम था। उड़ चला पवन के वेग पवन, बादल बादल बन बरस गया। चपला सम तलवारें चमकी, दुश्मन पानी को तरस गया। चपला सम तलवारें चमकी, दुश्मन पानी को तरस गया। रण बीच अकेली डटी रही, रण बीच अकेली डटी रही, साहस के तब पोबारे थे। दुश्मन से बाजी जीत गए पर हम अपनों से हारे थे। दुश्मन से बाजी जीत गए पर हम अपनों से हारे थे। इतिहास साक्ष्य बन जाता है और अकथनीय सच्चाई का। Balidan Rahega Sada Amar Mardani Lakshami Bai Ka. Balidan Rahega Sada Amar Mardani Lakshami Bai Ka. धन्यवाद।